नमस्कार, जोहार, सत श्री अकाल। Exam Fighter No 1 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और झारखंड टेट एग्जाम 2024 के क्लासेस में आप सभी का ग्रांड वेलकम है, जहां पर हम लोग एसएसटी को कवर कर रहे हैं अभी सोशल स्टडी यानी पेपर 2 6 टू 8 जिनका एसएसटी है उनके लिए इंपॉर्टेंट क्लास है आप सभी के लिए। जी हाँ, और ये क्लासेस जो होगी बिल्कुल नए सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो आपका नया सिलेबस डाला गया है जैक के वेबसाइट पर, उसके अकॉर्डिंग ये क्लासेस चल रही है। और यहाँ पे हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से पूरे यूनिट को कवर कर रहे हैं। एमसीक्यू के माध्यम से क्यों? क्योंकि समय बहुत कम है। कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को कवर करना है। आपको क्या करना होगा ना, जो सिलेबस है उस सिलेबस के अनुसार यूनिट को उठाते हैं, उस यूनिट से जितना एमसीक्यू बन सकता है उन सभी एमसीक्यू को हमने शामिल किया है। और विद डिटेल डिस्कशन, यानी एमसीक्यू भी आपका बन रहा है और यूनिट का डिटेल डिस्कशन भी हो रहा है। और ये ऐसे प्रश्न है ना जो किसी ना किसी टेट एग्जाम में पूछा गया है, चाहे वो बिहार टेट हो, यूपी टेट हो, राजस्थान टेट हो, एमपी टेट हो, मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यू है। तो आप सिर्फ अगर इस एमसीक्यू करके जाते हैं तो एग्जाम में आपको डायरेक्ट प्रश्न मिलने वाला है, इसकी गारंटी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आज के सेट को बनाते हैं, आज का प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं। सारे सब्जेक्ट जो कि आपका सोशल स्टडी में हिस्ट्री भी होता है, आपका इकोनॉमिक्स भी होता है, ज्योग्राफी भी होता है, तो सारे सब्जेक्ट के प्रश्नों को हमने शामिल किया है। तो पहला प्रश्न आप सभी के लिए इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ, एग मार्क। एग मार्क का नाम सुना होगा आपने। एग मार्क का संबंध किससे है? गुणवत्ता से है, पैकेजिंग से है, संसाधन से है या उत्पादन से है? एग मार्क क्या होता है अभी इसका हम डिटेल डिस्कशन भी करेंगे, तो पहले आप प्रयास करें इसको सॉल्व करने का खुद से। एग मार्क क्या है? एग मार्क है क्या? एग मार्क का संबंध किससे? गुणवत्ता से, पैकेजिंग से, या फिर संसाधन से, या फिर उत्पादन से। देखिए ये खाद्य उत्पाद पर लगता है, इतना मैं बता दूं। ये जो एग मार्क का साइन दिया जाता है, किस प्रकार एग मार्क होता है अभी हम लोग बात करेंगे। ये जो साइन होता है ना, ये किस पर होता है? खाद्य पदार्थों पर, खाद्य पदार्थों पर होता है। और इसका साइन आपको देखते ही सामान को, प्रोडक्ट को परचेज करना चाहिए। क्या सामान इसका गुणवत्ता से होता है। एग मार्क लगा हुआ है मतलब वो पदार्थ खाने के लिए अनुकूल है, वो पदार्थ ओके है, डन है। सरकार की संस्था के द्वारा इस पे वो साइन लगाया जाता है, वो मार्क लगाया जाता है। इस मार्क को देखकर ही आपको प्रोडक्ट को परचेज करना चाहिए। पैकेट बंद खाना को, विशेषकर पैकेट बंद खाद्य पदार्थों को आपको ऐसे ही परचेज नहीं करना चाहिए, इस साइन को जरूर देखना चाहिए। एक मार्क को देखकर ही आपको खाद्य प्रोडक्ट को लेना चाहिए। तो क्या है ये, चलिए समझने का प्रयास करते हैं। एग मार्क का संबंध गुणवत्ता से है। क्या चीज का गुणवत्ता है? एग मार्क एक चिन्ह है जो भारत में, जो भारत में क्या करता है वो कृषि उत्पाद, जो भारत में कृषि उत्पाद है भारत में कृषि उत्पाद पदार्थों पर लगाया जाता है। एक मार्क शुद्ध रूप से खाद्य पदार्थों से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ? खाद्य पदार्थों से, जो खाद्य वस्तुओं के संबंध में क्या प्रमाणित करता है कि यह इसका जो गुणवत्ता है, इसका खाद्य पदार्थों का गुणवत्ता सही है या नहीं, या खाने योग्य है या नहीं, है ना, आपके प्रयोग करने के योग्य है या नहीं, इसको वो बताता है, गुणवत्ता और शुद्धता को। एक मार्क क्या बताता है? गुणवत्ता और शुद्धता खाद्य पदार्थों का। और क्या कैसे होता है एक मार्क, कैसे हम पहचानेंगे? तो ये होता है आपका एक मार्क। इस प्रकार के साइन को आप देख पा रहे हैं, ऐसे ही साइन आपका रहेगा, ऐसे ही मार्क आपका बना हुआ रहेगा खाद्य पदार्थों के ऊपर। तो समझिए वो जो खाद्य पदार्थ है सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वो जांचा परखा गया है, तब आप इसको लें। अगर ये साइन नहीं है, ये चिन्ह नहीं है, तो आपको वो से प्रोडक्ट को नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसको उसकी शुद्धता फिर प्रमाणित नहीं हो पा रही है। तो कृषि जन्य पदार्थों के गुणवत्ता, गुणवत्ता प्रमाणीकरण के लिए एक मार्क का निशान बनाया गया, बनाया गया है। इस निशान से पता चलता है कि वस्तु की गुणवत्ता की सरकार द्वारा प्रायोजित किसी संस्था से जांच कर ली है और खाद्य पदार्थों की पैकिंग के लिए सुरक्षित सामग्री इसे पैक किया गया है। यानी जो आप खाद्य पदार्थ खाएंगे उसकी शुद्धता की जांच सरकार के स्तर से कर ली गई है, इसको आप खा सकते हैं, इससे ये पता चल जाता है। ये होता है एक मार्क। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में विधि का शासन विचार कहाँ से लिया गया है? भारतीय संविधान में विधि का शासन कहाँ से लिया गया है? भारतीय संविधान में बहुत सारे प्रावधानों को अलग-अलग देशों से लिया गया है। यहाँ पर विधि का शासन, विधि का शासन जो प्रावधान है वो कहाँ से लिया गया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। अमेरिका से, इंग्लैंड से, स्विट्जरलैंड से या आयरलैंड से। हमने अधिकतर चीजों को कहाँ से लिया है? इंग्लैंड से। ये भी आपका इंग्लैंड से, क्योंकि इंग्लैंड ही हमारे देश पर रूल कर रहा था, तो ये प्रोविजन कहाँ से हमने लिया है? इंग्लैंड से। और क्या क्या हमने इंग्लैंड से लिया है इसको देखते हैं। इंग्लैंड से जितने चीजों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है उन चीजों का यहाँ पर कलेक्शन है, आप चाहें तो इसे नोट डाउन कर लें। अगले प्रश्न में किसी प्रश्न को जब बनाएंगे आपसे हो सकता है इन सबसे प्रश्न पूछ लिया जाए। ठीक है, क्या क्या लिया हमने? संसदीय शासन प्रणाली कहाँ से लिया? इंग्लैंड से। विधि का शासन इंग्लैंड से। मंत्रिमंडलीय प्रणाली इंग्लैंड से। एकल नागरिकता इंग्लैंड से। द्विसदनीय प्रणाली जो लोकसभा राज्यसभा है इंग्लैंड से। विधायी प्रक्रिया इंग्लैंड से। संसदीय विशेषाधिकार, ये सभी हमने कहाँ से लिया है? इंग्लैंड से। इंग्लैंड से हमने इतने चीजों को लिया है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ताकि जब आप आगे पॉलिटी के प्रश्न को सॉल्व करेंगे इंडियन पॉलिटी का तो आपको आसानी रहेगा। ये भी आपका इंडियन पॉलिटी से जुड़ा हुआ फिर से एक प्रश्न, लोकसभा की कार्यवाही के प्रथम घंटे को क्या कहते हैं? लोकसभा की जब कार्यवाही स्टार्ट होता है तो इसका फर्स्ट आवर में क्या होता है, आप देखते देखे होंगे सेशन अगर, तो प्रश्न पूछे जाते हैं। उसमें क्या होता है, प्रश्न और उसके उत्तर का सेशन रहता है, क्वेश्चन और आंसर का। तो क्या हो जाएगा? सार्वजनिक काल, विशेषाधिकार, शून्य काल या प्रश्न काल। जी हाँ, इस काल को प्रश्न काल कहते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन और आंसर का सेशन चलता है, प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट, ओजोन परत पाई जाती है भारतीय वायुमंडल, सॉरी वायुमंडल, जो धरती का वायुमंडल है हमारा, उसको विभिन्न परतों में बांटा गया है। जो वायुमंडल है हमारा उसको विभिन्न परतों में बांटा गया, विभिन्न लेयर में बांटा गया है। अलग अलग लेयर का नाम है आपका थर्मोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर और मीजोस्फेयर। तो ओजोन परत किस लेयर में पाया जाता है? वायुमंडल के जो विभिन्न लेयर हैं उसमें किस लेयर में आपका ओजोन परत पाया जाता है? तो वो पाया जाता है आपका स्ट्रेटोस्फेयर में, जिसको हिंदी में हम लोग समताप मंडल कहते हैं। समताप मंडल में आपको ओजोन परत मिलता है। ओजोन परत क्या करता है? सूर्य से आने वाली परागैनी, पराबैंगनी किरणों को यानी अल्ट्रावायलेट रेज को रोकती है और हमें प्रोटेक्ट करती है, क्योंकि अल्ट्रावायलेट रेज अगर धरती पर आ जाएगी तो क्या होगा, यहाँ पर आपका अल्ट्रावायलेट रेज के कारण स्किन कैंसर का खतरा उत्पन्न हो जाएगा और लोग यहाँ पर मरने लगेंगे, है ना, पेड़ पौधे नष्ट होने लगेंगे। तो अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है। इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं इस फिगर के माध्यम से। चलिए, ये यहाँ पर हमारा क्या है, ये हमारा अर्थ है, ये हमारा क्या है, अर्थ है। यहाँ पर अर्थ के ऊपर आप देख रहे हैं वायुमंडल है, एटमॉस्फेयर है। इसमें जो सबसे पहला लेयर है उसको कहते हैं ट्रोपोस्फेयर, और दूसरा जिसके बाद है स्ट्रेटोस्फेयर, तीसरा मेजोस्फेयर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्ट्रेटोस्फेयर के जस्ट नीचे, स्ट्रेटोस्फेयर के जस्ट नीचे आपको यहाँ पर एक लेयर दिख रहा है, यही है ओजोन लेयर। ये क्या है? Ozone layer. तो ओजोन लेयर कहाँ मिलता है? स्ट्रेटोस्फेयर का निचला भाग में, क्योंकि ये जो आपका ट्रोपोस्फेयर है वो यहीं तक है, ट्रोपोस्फेयर यहीं तक है, इसके ऊपर आपका ये स्टार्ट हो गया आपका स्ट्रेटोस्फेयर। तो स्ट्रेटोस्फेयर का निचला जो हिस्सा है यहाँ पर आपको ओजोन लेयर मिलता है। ये क्या करता है, ये जो सूरज है, सूरज से जो अल्ट्रावायलेट रेज आता है यहाँ से, उसको वो अवशोषित कर लेता है, इसको ये अवशोषित कर लेता है और हमारा क्या होता है, धरती प्रोटेक्ट हो जाता है, हम लोग प्रोटेक्ट हो जाते हैं। यहाँ पे वो खतरनाक अल्ट्रावायलेट रेज धरती पर नहीं पहुंच पाती है। ये किसमें पाया गया? स्ट्रेटोस्फेयर में। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? समताप मंडल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के लिए, खरीफ की फसलें हैं। ये खरीफ और रबी से जुड़ा हुआ प्रश्न बार बार पूछा जाता है, इसको आप बिल्कुल अच्छे से समझ लें। खरीफ फसलें इसमें से कौन है, आपसे पूछा जा रहा है, इसमें से खरीफ फसलें कौन है? गेहूं, चना या फिर जौ मटर या फिर मक्का धान। गेहूं, चना, जौ मटर, मक्का धान या फिर गेहूं जौ, इसमें से खरीफ फसल कौन है?
ये आपसे पूछा गया। तो सबसे सबसे पहले आपको यह समझना होगा खरीफ फसल कहते किसको है और रबी फसल कहते किसको, आप ये समझिए। खरीफ और रबी दोनों से जुड़ा हुआ प्रश्न आएगा तो आप इसको आसानी से कर पाएंगे, कभी कोई दिक्कत नहीं होगा अगर आप इसको अच्छे से समझ लेंगे तो। देखिए खरीफ फसल क्या होता है ना, मानसून के आगमन, जैसे अभी मानसून आया था तो मानसून के आगमन से शुरू होता है और शीत ऋतु के प्रारंभ तक चलता है। स्टार्ट कब होगा? मानसून के समय और शीत ऋतु के आरंभ तक चलेगा। यानी इस समय जो चीज बोया गया, अभी जो समय चल रहा है उसको वही खरीफ हो गया। इस मौसम का समय जुलाई से लेकर अक्टूबर तक, अभी कौन महीना चल रहा है? सितंबर, तो जुलाई से अक्टूबर में जो चीज बोया जाएगा वो हमारा क्या होगा? खरीफ। रबी किसको बोलेंगे? इसमें शीतकाल से आरंभ होगा और ग्रीष्म काल के आगमन तक। शीतकाल यानी ठंडा के आरंभ में बोया जाएगा और ग्रीष्म काल के आरंभ में इसको काट लिया जाएगा। इस मौसम का समय अगर देखा जाए तो अक्टूबर नवंबर से लेकर मार्च तक मानी जाती है। मार्च अप्रैल भी ले सकते हैं, अक्टूबर नवंबर से मार्च अप्रैल तक इसका सीजन रहता है। तो चलिए अब हम लोग और चीज देख लें, एग्जाम्पल के तौर पे आपको कुछ चीजें मिल जाएगी, ठीक है। अगर एग्जाम्पल में देखें तो क्या होता है खरीफ में, इन फसलों के नाम जो देखिए गांव के हैं जो बच्चे वो तो आराम से आंसर कर लेंगे कि जुलाई से अक्टूबर में क्या बोया जाता है। जो शहर के बच्चे हैं उनको याद करना पड़ेगा अभी कौन सा बोया जाता है। तो देखिए खरीफ वाले क्या है, खरीफ में धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, उड़द, गन्ना, कपास, तंबाकू, जूट, ये सभी खरीफ में आएंगे। इसको कब बोया जाता है? जुलाई से लेकर अक्टूबर के बीच में मानसून के आने के बाद। रबी फसल में आपका गेहूं, जौ, चना, मटर, है ना, अलसी, राई, सरसों, आलू, है ना, दलहन, तिलहन सब आ जाएगा आपका रबी में। ये ठंडा में बोया जाता है, ये मोटा मोटा समझिए आपका गर्मी में बोया जाता है, ठीक है। सामान्य से चीजों को समझिए। अब चलिए प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न क्या था हमारा, खरीफ फसल कौन है? अब तो आप आंसर आराम से कर पाएंगे। खरीफ फसल कौन है, इसमें कौन सा अभी बोया गया है, अभी कौन सा फसल बोया गया है आपका, अभी गेहूं चना बोया गया है क्या नहीं, जौ मटर, मक्का धान या गेहूं जौ। तो सी नंबर आपको धान मिल रहा है ना, सी नंबर आपको यहाँ धान मिल रहा है, तो मक्का धान, अभी मक्का भी बोया गया है। आप देखेंगे गांव अगर तो गांव तरफ के घूमने जाएंगे आप देखेंगे बारी जो होता है ना, जो बारी है वहां पे आपको मक्का मिलेगा और जो खेत है वहां पे आपको धान मिलेगा। तो सी नंबर आपको राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, यदि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल नहीं होता तो पृथ्वी का तापमान क्या होता? मान लीजिए अगर ये कह सकते हैं कि इमेजिन किया जा रहा है, अगर पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल होता ही नहीं, आज जो वायुमंडल है, वायुमंडल अगर नहीं होता तो क्या होता, पृथ्वी का तापक्रम बढ़ता घटता जाता, दिन के समय बढ़ता रात के समय घटता या अप्रभावित रहता। अगर वायुमंडल हमारा नहीं रहता तो क्या होता, तो क्या होगा, दिन के समय तापमान बढ़ता और रात में तापमान घट जाता। देखिए सूरज से जो रेज आता है वो हमारा जो वायुमंडल के विभिन्न परत है वहां से वो क्या होता है, रिफ्लेक्ट होके वापस रहता है, पूरा धरती तक नहीं पहुंच पाता है, उसका कुछ ही हिस्सा, एकदम अल्प मात्र का हिस्सा धरती तक पहुंचता है। इससे क्या होता है, धरती पर तापमान बहुत गर्म नहीं हो पाता है, ज्यादा गर्म नहीं हो पाता है। और जब वो ठंडा होता है ना रात में, तो उसको फिर रोकता है, जो वायुमंडल का लेयर है उसको फिर ऊपर जाने भी नहीं देता है, रोक रोक के रखता है, यानी जल्दी उसको फिर ठंडा भी नहीं होने देता है और वायुमंडल जल्दी गर्म होने भी नहीं देता है। जब सूरज की किरणें आती है तो उसको अचानक से धरती पर आने से रोकती है, जिससे धरती अचानक से गर्म नहीं हो पाती है। और वायुमंडल रहने के कारण फिर रात में जब ये भाप बन के उड़ती है, हल्की होके गर्म होके हवाएं जब ऊपर जाती है, उसको भी रोक के रखती है, यानी धरती को जल्दी ठंडा होने भी नहीं देती है। लेकिन अगर ये नहीं रहेगा क्या होगा, तापमान बढ़ जाएगा, अचानक से तापमान बढ़ जाएगा। जब तापमान बढ़ जाएगा तो उतना ही स्पीड से रात में वो ठंडा भी हो जाएगा, क्योंकि वायुमंडल है नहीं, उसको रोकने वाला कोई है नहीं, है ना। तो दिन के समय तापमान बढ़ेगा और रात के समय घट जाएगा बहुत ज्यादा, और तापमान में काफी अंतर हो जाएगा। तापांतर जिसको बोलते हैं, दिन और रात में काफी ज्यादा पाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हड्डी जो होता है, चाहे मनुष्य का हड्डी हो या किसी जानवर का, हड्डी खाद के रूप में प्रयोग की जाती है क्योंकि इसमें पौधों के लिए पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं। हड्डी में कौन सा पोषक तत्व होता है जो पौधों के लिए उपयुक्त मानी जाती है और इसीलिए इसका खाद के रूप में, फर्टिलाइजर के रूप में हम लोग उपयोग करते हैं। कौन सा मिलता है आपका? ऑक्सीजन, सोडियम, कार्बन या फास्फोरस। तो वो होता है आपका फास्फोरस। क्या मिलता है? Phosphorus, D number, phosphorus. हड्डी में हमारा फास्फोरस होता है और वही हमारा फर्टिलाइजर के रूप में उपयोग होता है। अगला मृत सागर। मृत सागर क्या है? मृत सागर का आपने नाम जरूर सुना होगा। मृत सागर क्या है? चलिए ऑप्शन पे चलते हैं। ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला है। दूसरा है ऐसा सागर जो सभी सागरों व महासागरों से ज्यादा नमकीन है। तीसरा है ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे बहुत तीव्रगामी से आते हैं। ऐसा सागर जिसमें जहाज चलना खतरनाक है। तो मृत सागर किसको कहते हैं? मृत सागर, इसका ऑप्शन ये हो जाएगा ज्यादा नमकीन है, बहुत ज्यादा। जैसे सागर जो, जो महासागर होते हैं वहां के जल क्या होता है, वहां का जल खारा होता है, नमकीन होता है, उनसे भी 33% ज्यादा, उनसे 33% ज्यादा नमकीन पानी मृत सागर का पाया जाता है, डेड सी का पाया जाता है। तो मृत सागर के बारे में थोड़ा जान लें इससे, ताकि आपसे कोई दूसरा प्रश्न भी आए आप इसे कर लें। ये कहाँ पर है? ये आपका आप देख पा रहे हैं इजराइल और जॉर्डन के बीच में है। इजराइल और जॉर्डन के बीच में है मृत सागर। आप मैप में देखेंगे, वर्ल्ड मैप में कहाँ मिलेगा आपको, ये आपको मिल जाएगा इजराइल और जॉर्डन के बीच में। यहाँ देखिए ये है आपका मृत सागर और इधर हमारा क्या जॉर्डन है और यहाँ पर इजराइल है, जॉर्डन है और इजराइल है। तो जॉर्डन और इजराइल के बीच ये आपको मृत सागर मिलेगा। इसके ऊपर देखिए लेबनान है, अभी लेबनान पे जो अटैक हुआ है, है ना, इजराइल ने अटैक किया है, इसी के बीच में हमारा मृत सागर है। मृत सागर की कुछ विशेषताओं के बारे में जानेंगे, आपको बहुत आश्चर्य लगेगा सुन के, दुनिया के अजूबों में से एक है। तो कहाँ है?
जॉर्डन, इसराइल और फलस्तीन के बीच। अभी जैसे हमने मैप से देख लिया कहाँ पर है, जॉर्डन, इसराइल और फलस्तीन के बीच ये मृत सागर या डेड सी, या उसको डेड सी बोलते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। यहाँ पानी में बहुत ही ज्यादा नमक है और नमक पानी को इतना सघन बना देता है, मृत सागर में कोई भी आसानी से तैरने लगता है। ठीक है, नमक ज्यादा रहने के कारण उसका डेंसिटी बढ़ जाता है और डेंसिटी बढ़ने के कारण बहुत ही चीजें, चीजें जो वहां डूबती नहीं है। इसीलिए आप कह सकते हैं इसका सबसे बड़ा जो विशेषता है और इसके लिए टूरिस्ट प्लेस के रूप में भी काफी फेमस है। इसका विशेषता यही है कि अगर आप इसमें लेट जाएंगे, हम आप अगर इसमें लेट जाएंगे ना तो हम लोग यहाँ पे डूबेंगे नहीं। पानी में नमक की मात्रा इतनी ज्यादा है कि अगर इसमें लेट जाएं तो डूबेंगे नहीं। ठीक है, ठीक है, इसमें डूबेंगे नहीं, इसलिए इसको पर्यटन स्थल के रूप में काफी उपयोग किया जाता है। लेकिन हाँ, अगर आप इसके पानी को पी लिए तो आप मर जाएंगे। ये देखिए नजारा, जो, अ, लोग जाते हैं घूमने, इसी पर आराम से पेपर पढ़ रहे हैं, कोई चाय पी रहे हैं, कोई कॉफी पी रहे हैं, एंजॉय करते हैं, है ना। और ये बहुत ही खारे पानी है, अगर इसको मुंह में लेंगे और अगर पेट में चला गया तो फिर हो सकता है आपकी मौत भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ कोई भी जीव, कोई भी एक, एक भी पेड़ पौधा दिख रहा है आपको कहीं पर नहीं, कुछ भी जिंदा नहीं, इतना नमकीन है ना, कुछ भी यहाँ पर पॉसिबल नहीं है किसी चीज का जिंदा रहना। अगला है, भूकंप के लिए उत्तरदायी पृथ्वी की प्लेटें पाई जाती हैं। भूकंप जो हो, उत्पन्न होता है पृथ्वी पर, कहाँ होता है? पृथ्वी में जो सेवन प्लेट्स है हमारा धरती पर, वो सेवन प्लेट्स के आसपास सबसे ज्यादा रहता है। तो सेवन प्लेट्स जो हमारा कहाँ रहता है, किस पार्ट में? ये भूपर्पटी जो सबसे ऊपरा पार्ट होता है उसी में होता है। तो भूकंप के लिए उत्तरदायी पृथ्वी की प्लेटें कहाँ पाई जाती है? भूपर्पटी में, पृथ्वी के प्रवाह में, पृथ्वी के आंतरिक क्रॉड में या बाह्य क्रॉड में? तो जी हाँ, ये कहाँ मिलता है आपका? भूपर्पटी में, जो पृथ्वी का सबसे ऊपरा परत होता है। पृथ्वी का आंतरिक संरचना को देखेंगे, जो सबसे ऊपरी परत होती है उसी को हम लोग भूपर्पटी बोलते हैं। और भूपर्पटी में ही जो भूकंप के लिए उत्तरदायी पृथ्वी की प्लेटें आती हैं वहीं पर पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। पेट्रोल और डीजल जैसे ईंधनों का अपूर्ण दहन देता है। जो पेट्रोल और डीजल जब आपका अच्छे से नहीं जलेगा, वो कंप्लीट होकर नहीं जलेगा, तो क्या वहां से निकलेगा? वो कौन सा गैस निकलेगा जो कि हमारे लिए बहुत हानिकारक होता है? नाइट्रोजन ऑक्साइड या फिर सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए पेट्रोल और डीजल जो होता है ना, यहाँ से अगर आप कोई भी मोटर व्हीकल में यूज करते हैं या गा-, बड़ी गाड़ी में यूज करते हैं, तो उनसे जो निकलता है गैस वो होता है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, जो बहुत ही खतरनाक होता है। इसको कैसे सिंबल देते हैं? CO, CO carbon monoxide. Carbon monoxide निकलता है कहाँ से? पेट्रोल और डीजल अगर आपका जो जलता है वहां से आपका कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है।
देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है किस प्रकार होता है, यह एक रंगीन, गंधहीन और स्वादहीन गैस है जो बहुत जहरीली होती है। यह कार्बन युक्त ईंधनों के अधूरे जलन से बनती है। कार्बन मोनोऑक्साइड के कुछ आम स्रोत हैं, कौन कौन सा स्रोत हो गया इसका? मोटर वाहन। अगर आप मोटर वाहन यूज करते हैं तो वहां पेट्रोल डीजल आपका यूज होता है, तो वहां से आपका निकलेगा कार्बन मोनोऑक्साइड। फिर बिजली से जुड़ा हुआ संयंत्र है, जैसे आपका थर्मल पावर प्लांट वगैरह है, तो वहां से भी निकलता है कार्बन मोनोऑक्साइड। इसके अलावा गैस या किरोसिन, अगर आप कहीं किरोसिन यूज होता है तो वहां से भी जो जलता है तो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। तो ये था आप सभी के लिए आज का प्रैक्टिस सेट, जहाँ पे हम लोगों ने जेटेट के लिए एसएसटी के पेपर को सॉल्व किया। इसके साथ ही जो डिटेल डिस्कशन होता है हम लोगों ने किया। फिर भी अगर आपको कोई क्वेरीज हो, कहीं समझने में दिक्कत हो, आप कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहां से आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक नए क्लासेस में। थैंक यू, जय हिंद।